भैंस का अडर या गादी नहीं बढ़ रही है और इसी अडर गादी को को बढ़ाने के लिए आपने कई उपाय भी अपना लिए, लेकिन कुछ नहीं हो रहा। कुछ लोग कह रहे हैं कि भैंस की अडर और गादी एक बार ब्याने के बाद नहीं बढ़ती। अगर ये सारे सवाल आपके जहन में चल रहे हैं तो वीडियो आपके लिए है। तो चलिए जानते हैं कि भैंस के अडर या गादी को कैसे तेजी से बढ़ा सकते हैं। नमस्कार पशुपालक भाइयों, मैं animall साथी आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम फिर से हाजिर हो गए हैं एक जबरदस्त वीडियो लेकर। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि भैंस के अडर या उसकी गादी को कैसे बढ़ाना है। हम सभी जानते हैं कि भैंस की जो कीमत है या फिर भैंस की जो दूध देने की क्षमता है वो अक्सर उसके अडर को देखकर मापी जाती है। ऐसे में अगर अडर ही बहुत छोटे हैं तो उन्हें बढ़ाने के लिए पशुपालक भाई कई तरीके के उपाय अपनाते हैं, लेकिन कुछ नहीं होता। आज हम इसी के बारे में आपको बताने वाले हैं कि भैंस के जो अडर हैं उधर उन्हें साधारण तरीके से, मतलब कि एक, एक, एक साधारण उपाय से कैसे बढ़ाया जा सकता है। लेकिन इससे पहले हम आगे चले और आपको इसके बारे में कुछ भी बताएं, आप हमारा एक छोटा सा काम कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस न कर पाएं। भैंस के अडर या गादी को बढ़ाने के लिए आपको दोहरा उपाय अपनाना होगा, यानी कि कुछ साधारण घर के देसी नुस्खे और दूसरा कुछ दवा। जी हाँ, और इन दोनों के बारे में हम आपको बताते हैं। अब इस देसी उपाय के लिए आपको कुछ सामग्रियों की आवश्यकता पड़ने वाली है, जिसमें से पहली जो चीज़ है वो है मेथी दाना। मेथी दाना आपको आसानी से बाजार में किसी भी पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा या फिर हो सकता है कि आपके घर में भी ये मौजूद हो। दूसरी चीज़ पीली सतावर, ये भी आपको आसानी से मिल जाएगी और बाजार में आप इसे ले सकते हैं। अब दोनों की जो मात्राएं हैं वो अलग-अलग हैं। जैसे कि मेथी दाना है वो आपको 250 से 350 ग्राम तक लेना है, वहीं पीली सतावर आपको करीब 50 ग्राम लेनी है, यानी कि एक दिन के लिए 50 ग्राम लेनी है और करीब आपको 10 दिन तक पीली सतावर देनी है। तो आप आधे किलो पीली सतावर बाजार से ला सकते हैं। इसके साथ ही अगर भैंस जो है वो हीट में नहीं है तो आपको इसे गुड़ भी खिलाना है। आप इसे रोजाना करीब 300 ग्राम तक गुड़ खिला सकते हैं। अब इसके बाद में जो चीज आती है वो आती है रूमेन हेल्थ के बारे में। जी हाँ, हमने अब इससे पिछली वीडियो के अंदर रूमेन हेल्थ के बारे में काफी विस्तार से आपको बताया है, आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं रूमेन हेल्थ को ठीक रखने के लिए आप कुछ आहार अपने पशु को दे सकते हैं, जैसे कि इसमें मक्का हो गया, मिनरल मिक्सचर हो गया, दाना हो गया, अनाज हो गया, और चारे का जो, जो कॉम्बिनेशन है वो भी आपको अपने पशु को देना होगा। जो दवा आपको अपने पशु को देनी है वो है अडर एच और मिल्को फीड। क्या है? अडर एच और मिल्को फीड। अडर एच आपको 15 एम एल लेनी है और जो आपका मिल्को फीड है वो आपको 50 ग्राम तक लेना है।
ये दोनों जो दवा है ये मिलाकर या फिर एक साथ अपने पशु को देनी है और कुछ दिन तक लगातार देते रहना है। जब आप ये चीज़ें अपने पशु को देंगे और साथ में ये जो उपाय आपको बताया, जो आहार आप जानते हैं, उसको अगर आप लगातार बनाकर रखते हैं तो आपकी भैंस की गादी या अडर बहुत तेज़ी से बढ़ जाएंगे। ध्यान रहे कि ऐसा कोई भी उपाय जब आप अपना रहे हो तो किसी पशु चिकित्सक की सलाह पर ही अपनाएं। हो सकता है कि आपके पशु के अंदर किसी तरह की कोई दिक्कत भी हो, तो ऐसे में अगर आप किसी पशु चिकित्सक की सलाह ले लेते हैं तो इससे पशु चिकित्सक उसकी पूरी की पूरी जांच करके आपको उस उपाय के बारे में सही सटीक चीज़ें बता सकता है। खुद से डॉक्टर ना बने, पशु चिकित्सक की सलाह जरूर लें। अब अगर आपको ये वीडियो आपके काम की लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं animall साथी आपसे इजाज़त लेना चाहूँगा, फिर मिलूंगा आपसे अन्य किसी वीडियो पर और बात करूंगा आपके फ़ायदे की। तब तक के लिए धन्यवाद।